दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं एडु बगीचा। तो दोस्तों आज हम लोग रीजनिंग का एक बेसिक और सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर को लेकर आए हैं जिसका नाम है अल्फ़ाबेट। अब इस अल्फ़ाबेट में करना क्या है, इस अल्फ़ाबेट में सबसे और सबसे इम्पोर्टेंट कोई चीज़ है तो वो है, पता है, position test. यानी ए से लेकर और जेड तक का जो भी ये नंबरिंग है, इस नंबरिंग को याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यूं समझिए कि रीजनिंग एक गाड़ी है तो ये पोजीशन जो है ना अल्फ़ाबेट, उसका पहिया है, यानी बिना पहिया का गाड़ी तो चल नहीं सकता है। ठीक वैसे ही बिना इस चीज़ को याद किए हुए हम आगे किसी भी चैप्टर में, चाहे वो कोडिंग डिकोडिंग हो, एनालॉजी हो, ऑड मैन आउट हो, कुछ भी हम नहीं कर सकते। ठीक है, तो आइए आज हम इसको ऐसे समझेंगे, ऐसे समझेंगे, इस तरीके से समझेंगे कि पूरी लाइफ याद रहेगी। देखते हैं कैसे। सबसे पहले एक यहाँ फॉर्मूला दिया गया है EJOTY, E J O T Y. EJOTY में देखिए ई पाँच नंबर पे, जे दस नंबर पर, फिर ओ पंद्रह नंबर पर, टी बीस नंबर पर और वाई पच्चीस नंबर पर है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। ई जे ओ टी वाई पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस याद। लेकिन बाकी सारी लेटर को कैसे हम याद रखेंगे, आइए सीखते हैं। देखिए यहाँ वन ए बी सी डी ये सब तो बचपन से ही याद है, मतलब छोटा बच्चा को भी पीछे ए कितना नंबर पर, ए नंबर पर, दो, बी कितना नंबर पर, दो नंबर पर, सी तीन नंबर पर और डी चार नंबर पर। यहाँ तक तो कोई दिक्कत ही नहीं है, इस सब का काम खत्म। ई की जहाँ तक बात हुई तो ई हम इस EJOTY से याद कर ली, यानी ऊपर की तरफ साइन दिखा दिया जा रहा है, यानी ई याद हो गया EJOTY से। आगे देखते हैं एफ से हम देखते हैं कि कैसे याद होता है। एफ को देखिए, ये ऐसा है ना, इसको जस्ट ऐसे पलट दीजिए, एफ हो गया। अब जैसे पलटे हैं, अब देखिए इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा मिला देंगे। देखिए तो ये ऑलमोस्ट सिक्स हो गया कि नहीं, अरे डिजिटल सिक्स है जी, <laughs> हुआ ना। चलिए जी देखिए, जी का जो ये वाला पार्ट है ना, ये पूंछ, ये पूंछ को थोड़ा नीचे खींच दीजिए, अब बीच से काट दीजिए, क्या हो गया, सेवन। वेरी गुड, सेवन हो गया ना। तो सिक्स हमको याद हो गया। एफ को ऐसे सीधा एफ है, पलट देंगे और उधर से मिला देंगे, हो गया सिक्स। जी का पूंछ थोड़ा खींच देंगे और बीच से काट देंगे, हो गया सेवन। एच को देखिए, एच ये तो वेरी सिंपल है, ये देखिए ऐसे एच है, दोनों तरफ से इसको मिला दीजिए, ये हो गया डिजिटल एट हो गया ना। तो एच कितने नंबर पर, एट नंबर पर, कोई दिक्कत नहीं। आई देखिए, आई हम लोग ऐसे लिखते हैं, इसको ऐसे कर दीजिए, हो गया नाइन। या फिर आई ऐसे भी लिखते हैं, आई फॉर इंडिया, देखिए तो इंडिया, तो आई ये है ना, आई तो आई है, ये नाइन जैसा है तो I nine जैसे भी करना है रिलेट कर सकते हैं। जे को हम लोग EJOTY से याद रखेंगे कि EJOTY में जे टेन पे आता है, तो देखिए इसको अपर साइन दिखा दे रहे हैं। के की बात है जहां तक, के में देखिए दो चीजें हैं, एक खड़ा है और एक ऐसे हुआ है। देखिए एक खड़ा है और एक ऐसे झुका हुआ है, एक खड़ा है ना और एक ऐसे झुका हुआ है। जो झुका हुआ है उसको ऐसे मारिए पीछे से एकदम, बस वो भी खड़ा हो जाएगा। देखिए कैसे खड़ा है, इसको इधर से अगर मारेंगे तो झुका हुआ जो है वो भी खड़ा हो जाएगा, तो वन हो जाएगा। तो देखिए वन और ये भी जो झुका था खड़ा हो गया, वन इलेवन, के इलेवन हो गया, कोई दिक्कत नहीं। एल को देखिए तो एल ऐसे है, इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके आगे बढ़ाएंगे और एक लगा देंगे, क्या हो गया ट्वेल्व। लेकिन थोड़ा सा पोलियो मारल जैसा लग रहा है, कोई बात नहीं, उसको पोलियो मार दे उससे मतलब नहीं, हमको याद हो जाना चाहिए बस। तो यहाँ ट्वेल्व हो गया। एम और एन दोनों हम लोग एक साथ याद रखेंगे, पेयर में याद रखेंगे। देखिए ट्वेंटी सिक्स लीटर का हुआ टोटल, तो ट्वेंटी सिक्स का आधा क्या करेंगे थर्टीन, तो थर्टीन और एक जस्ट बढ़ा देंगे फोर्टीन, यानी इसको फिफ्टी फिफ्टी पर रख देंगे। देखिए ये फिफ्टी फिफ्टी है ना जी, आधा अधिया समझते हैं ना, वही है। तो देखिए तेरह चौदह ऐसे याद रखेंगे। पंद्रह की बात है तो पंद्रह देखिए ओ फिफ्टीन EJOTY से याद रखेंगे वहाँ से, ठीक है। या फिर इसको ऐसे रखेंगे कि ओ ओ नहीं है, ये एक रसगुल्ला है जिसका दाम है पंद्रह रुपया, जैसे मतलब जैसे याद रखना है याद करना है बस। आगे देखिए ये सोलह है पी, तो पी को देखिए ऐसे लिखेंगे, इसको ऐसे पलट देंगे, पी जस्ट पलटा गया ना जी, आ, उसके पहले एक लगा देंगे, क्या हो गया सिक्सटीन, सोलह हो गया ना। क्यू की बात है जहां तक, अब ध्यान दीजिएगा, देखिए ये क्यू है ऐसे, इसको नीचे से मिटा दीजिए और ऊपर से भी मिटा दीजिए। देखिए ये ऑलमोस्ट क्या लग रहा है, सेवनटीन जैसा लग रहा है कि नहीं लग रहा है ना। इतना क्लू तो पढ़ने वाले लड़कों के लिए बहुत है, इतना क्लू मिल जाए तो पानी में आग लगा देगा सब, ठीक है ना। चलिए आर की बात जहाँ है तो आर देखते हैं हम लोग। आर देखिए, आर ऐसा है, इसको थोड़ा घुमा के ऐसे कीजिए, वन लगाइए, लगभग लगभग एटीन, अठारह हो गया। एस की बात है तो एस भी देखिए, एस ऐसे है, इसको ऐसे मिलाइए और एक लगाइए, क्या हो गया जी, नाइनटीन हो गया, वेरी गुड। और टी से तो हम लोग का पुराना संबंध है, क्या है, टी ट्वेंटी मैच, क्या है जी, टी ट्वेंटी मैच। तो देखिए ना टी ट्वेंटी मैच अभी कितना खेलेगा, या फिर EJOTY से भी हम लोग याद रख सकते हैं। यू देखिए, यू भी को हम लोग भाई बहन कहेंगे, यू भी भाई बहन, जिसमें बहन इक्कीस है और भाई क्या है बाईस है, यानी यू भी को ब्रदर सिस्टर भाई बहन के रूप में याद रखेंगे। तेईस डब्लू को देखिए, डब्लू ऐसे लिख देंगे और उससे पहले टू लगा देंगे, हो गया तेईस। और लास्ट वाला तीन लेटर तो नहीं याद रहता है, वो भी याद रहता है, चौबीस पच्चीस छब्बीस। फिर पच्चीस को हम लोग ऐसे भी ऊपर से ही जोटी से भी याद रख सकते हैं, ठीक है ना। तो देखिए इसमें करना क्या था कि किसी भी चीज़ को आ, सीखने के लिए विजुअल इम्पैक्ट का होना बहुत ज़रूरी है। अब ये विजुअल इम्पैक्ट क्या होता है, किसी भी चीज़ को अगर हम लोग स्ट्रक्चर से समझे ना, फिगर से समझे, मैप से समझे, तो वो मतलब बहुत ज़्यादा दिन तक याद रहता है। वही प्रोसेस, वही थ्योरी को इसमें अप्लाई किया गया है कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं कि जब भी एग्ज़ाम्स होते हैं या जब कोई पूछता है तो उंगली पर उंगली पे काउंट करता है, अरे क्या एफ पूछ दिया, अरे F A B C D A B C D E F, हाँ हाँ सिक्स नंबर। वैसे करने की जरूरत नहीं है। एफ क्या सिक्सटीन, एच क्या एट, एल कितना ट्वेल्व, एस कितना नाइनटीन, क्यू कितना सेवनटीन, भी कितना बाईस, ऐसे याद रखिए। तो ऐसे कब याद होगा? ऐसे तभी याद होगा जब हम लोग कुछ अलग करें, कुछ ऐसा करें जो हमेशा के लिए माइंड में फीड हो जाए। और वही करने के लिए, उसी चीज़ को पाने के लिए हम लोगों ने, हमने ऐसा ऐसा करके ये जो पोलियो से मारल हो रहा है ना डिजिट, वैसा और नंबर को लेकर हम लोग आए हैं, ठीक है। कोई बात नहीं, बस हमको याद होना चाहिए। एफ सिक्स, जी का पोंछ खींच दिए सेवन हो गया, पोंछ खींचिए काट दीजिए सेवन, एच ऊपर नीचे से मिला दीजिए, डिजिटल एच हो गया, एट हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। आई फॉर इंडिया और I India is nine, Indian I ऐसे होता है ना जो ये वाला आई, तो हो गया ना नाइन। जे टेन, के को देखिए, के खड़ा है एक और एक ऐसा झुका हुआ है, तो जो खड़ा है वो ठीक है, और जो ऐसे झुका हुआ है उसको मारिए पीछे से, ऐसे ठेलिए, बस वो भी खड़ा हो जाएगा। तो देखिए वन वन इलेवन, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। ट्वेल्व की बात जहाँ तक करें, एल है, ऐसे करके खींचिए, थोड़ा सा मॉडिफाई कीजिए, थोड़ा पोलियो मार दिया, कोई बात नहीं, लेकिन हो गया ना ट्वेल्व। चलिए एम एन की बात की जाए तो फिफ्टी फिफ्टी रखेंगे, चूँकि छब्बीस लेटर का होता है तो छब्बीस का आधा तेरह, और तेरह में एक जोड़ देंगे चौदह, तेरह, फिफ्टी फिफ्टी हो गया यहाँ पे। ओ फिफ्टीन, कोई दिक्कत नहीं है, पी जो टी से हम लोग याद रखेंगे। पी को जस्ट पलटेंगे, वन लगाएंगे, हो गया सिक्सटीन। क्यू को सेवनटीन, देखिए क्यू कैसे है, क्यू ऐसे है, इसको नीचे से मिटाइए और ऊपर से थोड़ा मिटाइए, क्लू मिल गया सेवनटीन, हो गया ना जी।
आर को भी वैसे ही किया जाए और एट हो गया है और वन लगा दीजिए, हो गया एटीन। एस को थोड़ा सा मिलाइए, हो गया नाइन, वन लगाइए नाइनटीन। टी ट्वेंटी मैच तो हम लोग जानते ही हैं। यू भी भाई बहन है, यू इक्कीस, अब भी भाई बाईस, भी भाई से भाई है और यू उसमें की बहन है, तो यू हो गया हमारा इक्कीस, अब भी हो गया क्या बाईस। डब्लू की बात करें तो डब्लू है तेईस। अब कैसे है तो डब्लू को ऐसे पलट के लिखेंगे, सुता के लिखेंगे, आ इधर पहले दो लगा देंगे, हो गया तेईस। एक्स चौबीस, वाई जो टी से पच्चीस और जेड छब्बीस, इसमें तक कोई दिक्कत नहीं है। अब इसी सारे चीज़ों को इसका इतना यूज है, मतलब ब्रॉडली यूज है रीजनिंग में। आ देखिए रीजनिंग है क्या, रीजनिंग का अर्थ ही होता है, उसका मतलब हिंदी नाम ही होता है तर्क शक्ति। क्या होता है? तर्क शक्ति, यानी कि आप कितना तर्क दे सकते हैं, आप कितना सोच सकते हैं, कितने तरीकों से सोच सकते हैं, इसी को कहते हैं रीजनिंग। तो अल्फ़ाबेट में आज हम ए से लेकर और जेड तक की लेटर का पोजीशन देखे हैं और ये पोजीशन हम विश्वास करते हैं, आशा करते हैं फुल कॉन्फिडेंस के साथ एकदम कि याद हो ही गया होगा। बशर्ते अब इसको पेन डाउन करना है, घर में दो बार इसको लिख करके और नीचे जैसे जैसे फिगर बनाया गया था वैसे वैसे एक बार बना लेना है, क्योंकि विजुअल इम्पैक्ट जो है ज़िंदगी चले जाने के बाद भी याद रहेगी। अब कहिएगा ज़िंदगी चले जाने के बाद कैसे याद रहेगी, यानी जब तक है जान तब तक ये याद है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग इसको सीख गए और फिर हम लोग इसका प्रैक्टिस तो करेंगे ही, और नेक्स्ट क्लास में इसके अपोजिट साइड से देखेंगे। ये तो हमारा मतलब बाएं से था, लेफ्ट साइड से, इस अगले क्लास में हम लोग राइट साइड से देखेंगे। अब जैसे कह देगा कि राइट से पहला लेटर कौन होगा, तो राइट से पहला लेटर तो जेड हो जाएगा, जबकि लेफ्ट लेफ्ट से पहला लेटर ए होगा। तो हम लोग सीधा जब याद कर सकते हैं तो उलट के भी याद करने की कैपेसिटी रखते हैं, वो भी याद करेंगे और ऐसे ही चुटकी में याद करेंगे और ऐसा याद करेंगे कि लाइफ टाइम याद रहेगा। तो उसको देखना मत भूलिएगा। अगले ही वीडियो में, इसके जस्ट आगे वाले आने वाले वीडियो में वो वीडियो आएगा और उसमें हम लोग देखेंगे उलट कर कि इधर से इसका लेफ्ट, इसका, इसके जगह पे जैसे लेफ्ट से बी है दो नंबर पे और राइट से वाई है दो नंबर पे, तो कैसे रिलेट करते हैं वहाँ भी एकदम मज़ा आएगा, मतलब सुपर्ब क्लास होगा ऐसे समझिए। अगर ये क्लास आपको बहुत ही अच्छा लगा हो, बहुत अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए और ऐसा शेयर कीजिए, दनादन शेयर कीजिए एकदम। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और दनादन शेयर कीजिए। धन्यवाद।